Personality of the leader is the personality of our organisation. <clears throat> जब मैं बहुत सारे लीडर्स को मिलता हूँ, बिजनेसमैन को मिलता हूँ, तो उन लोगों से पूछता हूँ कि सर आपके प्रॉब्लम्स क्या है, आपके बिजनेस के अंदर आपको दिक्कत क्या आ रही है। तो बहुत सारे लोग बताते हैं कि सर मेरे बिजनेस के अंदर टीम को लेकर मुझे प्रॉब्लम है, प्रोडक्ट को लेकर मुझे प्रॉब्लम है, सेल्स को लेकर मुझे प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, ए टू जेड बहुत सारी प्रॉब्लम वो बता देते हैं। फिर हम रुकते हैं और रुककर पूछते हैं सर ये सारी प्रॉब्लम की वजह क्या है। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर वजह गवर्नमेंट है, वजह मार्केट है, वजह कॉम्पिटिटर है, वजह टीम है, वजह हमारे दूसरे सारे लोग हैं। लेकिन बहुत कम लोग ऐसे होते हैं कि जो वो वजह जो है वो खुद बताते हैं और वो ये चीजों को एक्सेप्ट करते हैं कि आज मेरा बिजनेस जितना भी ग्रो हो रहा है या जितने भी लेवल पर मैं मेरे बिजनेस को लेकर जा पा रहा हूं, वो मेरी खुद की वजह के कारण लेकर जा पा रहा हूं। मतलब आज मैं जैसा हूं ना, मेरा बिजनेस वैसा ही होगा। तो एक लीडर जैसा होता है ना, वैसा ही उसका बिजनेस होता है। अब फिर से बात आती है कि एक लीडर बनने के लिए हमें करना क्या है, तो हमें इंपॉर्टेंस समझना पड़ेगा लर्निंग का। जिंदगी के अंदर हर एक इंसान अर्निंग के पीछे भाग रहा है और आज की दुनिया के अंदर 95% लोगों को अगर देखा गया तो सुबह से शाम वो लोग मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं, बहुत सारा कसमोकस कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद वो अपनी जिंदगी में कामयाब नहीं हो रहे। तो उसकी वजह जब निकल कर आई तो पता चला लोगों की जिंदगी के अंदर खाली फोकस अर्निंग पे है। और ये लर्निंग के स्पेलिंग के अंदर अगर हम एल को निकाल दें तो उसके बाद निकल कर आता है अर्निंग, और जब हम एल को लगा दें तो पूरा हो जाता है लर्निंग। मतलब ये होता है जो बंदा अर्निंग के पीछे फोकस करता है, लर्निंग के ऊपर फोकस नहीं करता है, उसको पैसा कभी नहीं मिलता है। और जिन जिन इंसान ने अपने ऊपर काम किया, अपने लर्निंग के ऊपर काम किया, सीखने के ऊपर काम किया, अपने आप को काबिल बनाने के पीछे काम किया, उस इंसान के पीछे सक्सेस जो है वो पीछे लगती है और उसके बाद उतना पैसा भी वो बनाता है। आज से पांच साल पहले एक सेशन के अंदर मैं बैठा था और किसी ने मुझे एक बहुत अच्छी बात बताई थी जहां से मैंने लर्निंग लिया था, और वो लर्निंग ये था कि उन्होंने बताया था कि आज आपके बैंक बैलेंस के अंदर या आपके करंट अकाउंट के अंदर या आपके सेविंग अकाउंट के अंदर जो अमाउंट पड़ा हुआ है एक बार जाकर चेक कर लीजिए। किसी का हजार होगा, किसी का पचास हजार होगा, किसी का लाख होगा, किसी का दस लाख होगा या किसी का उससे भी ज्यादा होगा। तो जो अमाउंट आपके अकाउंट के अंदर पड़ा हुआ है, समझ लेना आपके पास नॉलेज उतना ही है। अगर वो अमाउंट से आप सेटिस्फाई नहीं हो और आप चाहते हो कि अपना अमाउंट बढ़े, मतलब आपका अर्निंग बढ़े, तो आपको बढ़ाने की जरूरत है आपके लर्निंग को, क्योंकि जितना ज्यादा लर्निंग आपका होगा उतना ही अधिक आप अर्निंग कर पाओगे। तो ये लर्निंग का इंपॉर्टेंट होता है।
और ज्यादातर लोगों का जब एनालिसिस करते हैं तो एक प्रिंसिपल हमने देखा है, नब्बे जैम टेन का प्रिंसिपल। अधिकतर लोग जब पैसा कमाते हैं, आज मैं आपको क्वेश्चन पूछता हूं कि आप जब पैसा कमाते हो दस हजार, लाख रुपया, दो लाख, पांच लाख, दस लाख, वो पैसा आप लगाते कहाँ हो? तो ज्यादातर लोग जब पैसा कमाते हैं तो वो पैसा लगाते कहां पर है? अपने गर्दन जो है उसके नीचे के भाग में। मतलब अपनी बॉडी को अगर दो पार्ट में डिवाइड किया जाए और गर्दन के नीचे का भाग अगर देखा जाए तो हम अच्छे कपड़े पहनना पसंद करते हैं, अच्छी जगह घूमना पसंद करते हैं, अच्छे रेस्टोरेंट में जाकर खाना पसंद करते हैं, और ये सारा खर्चा हमारी बॉडी के पीछे होता है। और वो बॉडी सक्सेस के अंदर रिटर्न जो हमें देती है वो खाली खाली टेन परसेंट देती है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है गर्दन के ऊपर का हिस्सा, वो होता है माइंड। तो मेरा क्वेश्चन ये है, अभी तक आपने अपने नॉलेज के पीछे का कितना बजट प्लान किया और कितना आपने इन्वेस्टमेंट किया? तो ज्यादातर लोग बताते हैं कि सर माइंड के पीछे तो कभी हमने सोचा ही नहीं। तो याद रखना, ज्यादातर लोग माइंड के पीछे पैसा जो है वो दस प्रतिशत भी नहीं लगाते हैं और सोचते ये है कि आज पांच साल हो गए, दस साल हो गए, बीस साल हो गए, इतने साल से मैं व्यापार कर रहा हूं लेकिन मैं कामयाब क्यों नहीं हो रहा। तो कामयाब न होने के पीछे की सबसे बड़ी वजह यह है कि कामयाबी में बॉडी जो है वो टेन परसेंट कंट्रीब्यूट करती है, माइंड जो है वो हंड्रेड परसेंट, नब्बे परसेंट कंट्रीब्यूट करती है। तो आज के बाद हम जो पैसा कमाते हैं उसका एक हिस्सा निकालना है और उसको हमें अपना नॉलेज का बजट बनाना है। और मिनिमम आपके अर्निंग का टेन परसेंट आपके नॉलेज के पीछे लगना ही चाहिए, ये कंपलसरी है। जितना ज्यादा लगाओगे उतना गुना आपको रिटर्न मिलने वाला है। आगे बढ़ते हैं। Why should we learn? Learn करना क्यों जरूरी है? तो एक लीडर अगर हमें बनना है तो उसकी खासियत होती है लर्निंग। और बहुत सारे लीडर्स को हमने देखे हुए हैं कि जिन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर लर्निंग को अपना जिंदगी का पार्ट बनाया और आज वो बहुत ही अच्छा अर्निंग कर रहे हैं। जैसे कि बिल गेट्स आपको यहां पर दिखाई दे रहे हैं, वो एक वीक के अंदर एक किताब जो है वो पढ़ के खत्म कर लेते हैं। मार्क जुकरबर्ग जो आपको दिख रहे हैं वो पचास बुक जो है वो पर ईयर अपने अंदाज के अंदर वो कंप्लीट कर लेते हैं। और वॉरेन बुफे को तो आप जानते ही हो, जो पर मंथ छह सौ से लेके हजार पेज जो है वो कंप्लीट कर लेते हैं। तो मेरा आपको सवाल ये है, आज सबसे ज्यादा पैसा कमाने की जरूरत या कामयाब होने की जरूरत हमें ज्यादा है या इनको ज्यादा है? तो मेहनत हम ज्यादा कर रहे हैं अर्निंग के पीछे या लर्निंग के पीछे, या ये लोग ज्यादा कर रहे हैं?
तो उल्टा क्वेश्चन हमें अपने आप को करना है कि ये आज की तारीख में भी इन चीजों की प्रैक्टिस अगर ये लगातार कर रहे हैं तो हमें अपने रूटीन को एक बार चेक करना है कि 24 घंटे में से 12 घंटा या 10 घंटा या 8 घंटा अगर मैं मेरे बिजनेस में दे रहा हूं तो उसमें से क्या एक घंटा या दो घंटा मैं अपने आप को दे पा रहा हूं? क्या मैं मेरे नॉलेज को अपग्रेड करने के लिए दे पा रहा हूं? अगर नहीं दे पा रहे हैं तो लीडर्स लोग दे रहे हैं और उससे वो अच्छा लीडर बन पा रहे हैं, आपको भी देने की जरूरत है। और हम जब इन चीजों के पीछे टाइम स्पेंड करेंगे तो उसका अर्निंग हमें भी बहुत अच्छी तरीके से होगा। ज्यादातर लोग जीवन में कामयाब क्यों नहीं होते? बहुत सारे लोग हमें ये क्वेश्चन करते हैं कि सर इतने साल की मेहनत करने के बाद भी आज हमें कामयाबी नहीं मिली। तो हम पूछते हैं कि सर आप कौन से जोन में हो? और यहां पर तीन जोन दिखाई दे रहे हैं। ज्यादातर लोग अपनी जिंदगी के अंदर कामयाब होना चाहते हैं, सफल होना चाहते हैं, सक्सेसफुल होना चाहते हैं, लेकिन रहना कहाँ जाते हैं? कंफर्ट जोन में। और कंफर्ट जोन के अंदर रहने वाले बंदे की लाइफस्टाइल क्या होती है? रोज सुबह उठना है, काम पर जाना है, शाम को आना है, खाना पीना खाना है और सो जाना है। फिर सुबह उठना है, काम पर जाना है, शाम को आना है, खाना पीना खाना है और सो जाना है। ऐसे एक साल, दस साल, पचास साल पूरी जिंदगी खत्म हो जाती है। फिर वो सोचते हैं कि मेरी जिंदगी में जितनी सक्सेस मुझे हासिल करनी थी वो मैंने क्यों नहीं की। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कंफर्ट जोन में से निकल कर आ जाते हैं पेन जोन में, जो बोलते हैं कि मुझे अगर कामयाब होना है तो सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, मुझे रोज टू डू लिस्ट बनाना पड़ेगा, मुझे रोज अपने माइंड के ऊपर, बॉडी के ऊपर, सारी चीजों के ऊपर काम करना पड़ेगा। तो वो थोड़ा बहुत पेन लेना सहन करना शुरू कर देते हैं। लेकिन कुछ टाइम के लिए जब पेन बढ़ जाता है फिर से वो जंप लगा देते हैं और कंफर्ट जोन में निकल जाते हैं। और कामयाब वही होता है जो कंफर्ट जोन को मारता है गोली, चला जाता है पेन जोन के अंदर, पांच साल दस साल अपने आप को निचोड़ देता है और उसके बाद एक जोन उसकी जिंदगी के अंदर निकल कर आता है जिसको कहा जाता है सक्सेस जोन। लेकिन ये दुखद बात है कि सक्सेस जोन में आने वाले लोगों की संख्या दो, तीन या चार या पांच प्रतिशत ही है और बाकी के लोग कहीं ना कहीं फिर से जंप लगा चले जाते हैं कंफर्ट जोन में। तो आज अगर आप कामयाब हो तो एक बार चेक कर लो आप कौन से जोन में हो। आज अगर आप कामयाब नहीं हो तो एक बार चेक कर लो कि आप कौन से जोन में हो। और आज ये डिसाइड भी कर लो कि आने वाला पांच साल, आने वाला दस साल आपको कौन से जोन में बिताना है और बाकी की पूरी जिंदगी कौन से जोन में बितानी है।